Hello and welcome back to our YouTube channel Padhai With GURU CHELA. So my dear BA honours political science second semester students, कैसे हैं आप सब? आशा करता हूं कि आप सभी अच्छे होंगे एंड बेहतर तरीके से अपने सेमेस्टर एग्जामिनेशंस की प्रिपरेशन कर रहे होंगे एंड बेहतर तरीके से आप लोगों के जो एग्जामिनेशंस हैं वो जा रहे होंगे। डियर स्टूडेंट्स, कल यानी कि twenty seventh of July two K twenty three को आप लोगों के एबिलिटी इन्हेंसमेंट कोर्स यानी कि AEC पेपर का एग्जामिनेशन है, जहां पर आप लोगों का एक पेपर है environmental science theory into practice 1। इस वीडियो के माध्यम से हम इसी पेपर के Past Year Question Paper को discuss करने का प्रयास करने जा रहे हैं, ताकि आप जान पाएँ कि किस प्रकार के questions Past Year Question Paper में पूछे गए, क्या एक बेसिक पैटर्न रहा, क्या मार्किंग स्कीम रही, कितना टाइम दिया गया आपको आंसर राइटिंग के लिए and so on. So dear students, आइए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। एंड ये जो वीडियो है ये DU regular, DU SOL and NCWF तीनों स्टूडेंट्स के लिए काफ़ी यूजफुल है, काफ़ी ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव है। सो आइए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सो डियर ऑल, ये है Past Year Question Paper on your AEC paper environmental science theory into practice 1। आप देख सकते हैं this question paper contains 4 printed pages. ये जो आप लोगों का पेपर है ये 4 प्रिंटेड पेजेस के अंदर आता है। एंड यहाँ पर नेक्स्ट है योर रोल नंबर, यानी कि जैसे ही आप लोगों को अपना क्वेश्चन पेपर मिल जाता है तो जो भी आपका रोल नंबर है वो आप लोगों को यहाँ पर मेंशन कर देना है। देन इसके बाद है serial number of question paper, unique paper code, student किसका SOL, यानी कि SOL स्टूडेंट का ये बेसिकली पेपर हम इस वीडियो के माध्यम से discuss करने जा रहे हैं। नेम ऑफ द पेपर आप देख सकते हैं environmental science theory into practice 1, name of the course ability enhancement course semester 1 and duration आप देख सकते हैं 2 घंटे 30 मिनट आप लोगों को दिए गए आंसर राइटिंग के लिए, जहां पर पार्ट ए के लिए 1 आवर, पार्ट बी के लिए 45 मिनट्स एंड पार्ट सी के लिए 45 मिनट्स आप लोगों को दिए गए। एंड ये जो है SOL स्टूडेंट्स के लिए टाइमिंग रखी गई है। अगर हम रेगुलर स्टूडेंट्स की बात करें तो उनकी जो टाइमिंग है एग्जामिनेशन की वो डिफरेंट है। अगर हम बात करें मैक्सिमम मार्क्स की तो मैक्सिमम मार्क्स आप देख सकते हैं टोटल 70 मार्क्स का आप लोगों का ये एग्जामिनेशन रहा है, जहाँ पर पार्ट ए है 30 मार्क का, पार्ट बी है 20 मार्क्स का एंड पार्ट सी है 20 मार्क्स का। तो part A, part B, part C तीनों ही पार्ट्स को मिलाकर जो टोटल मार्क्स बनते हैं वो 70 बनते हैं। देन अगर बात करें कुछ इंस्ट्रक्शंस की जो कि आप लोगों को फॉलो करने हैं ड्यूरिंग द एग्जामिनेशन, सबसे पहले तो आप लोगों को जो अपना रोल नंबर है वो दिए गए कॉलम पर मेंशन कर लेना है जैसे ही आप लोगों को क्वेश्चन पेपर मिल जाता है। देन इसके बाद अगर SOL स्टूडेंट हैं आप एंड आप लोगों का कल एग्जामिनेशन है तो इस क्वेश्चन पेपर में जो सेक्शन है वो 3 दिए गए हैं। 3 सेक्शंस में ये पेपर जो डिवाइड करा गया है, जिसमें part A, part B and part C हैं। बेसिकली जो पार्ट ए है वो 30 मार्क्स का है, जो पार्ट बी है वो 20 मार्क्स का है एंड जो पार्ट सी है वो 20 मार्क्स का है।
आप लोगों को जो थ्री क्वेश्चंस हैं वो आप लोगों को यहाँ पर अटैम्प्ट करने हैं from, from part A, and basically जो दो क्वेश्चंस हैं वो आप लोगों को अटैम्प्ट करने हैं फ्रॉम पार्ट बी, एंड कोई भी दो क्वेश्चंस आपको अटैम्प्ट करने हैं फ्रॉम पार्ट सी। यानी कि part A, part B, part C में से कितने नंबर ऑफ क्वेश्चंस आपको अटैम्प्ट करने हैं ये भी आप लोगों को यहाँ पर इंस्ट्रक्शंस के तौर पर मेंशन किया गया है। Question number one from part A is compulsory. जो पार्ट ए का क्वेश्चन नंबर वन है वो कंपलसरी है करना, यानी कि हर एक, हर एक स्टूडेंट को वो जो क्वेश्चन पेपर, जो क्वेश्चन है वो अपने पेपर के अंदर करना है। आंसर्स जो हैं आप हिंदी एंड इंग्लिश दोनों ही मीडियम्स में लिख सकते हैं, लेकिन थ्रू आउट दी पेपर आप लोगों को किन्हीं एक मीडियम का ही यूज़ करना है। अगर आपको अच्छा लगता है हिंदी में आंसर लिखना तो आप सभी क्वेश्चंस का जवाब हिंदी मीडियम में लिखें। अगर आपको अच्छा लगता है सभी क्वेश्चंस का जवाब इंग्लिश में देना तो आप सभी क्वेश्चंस का जवाब इंग्लिश मीडियम में दें। लेकिन थ्रू आउट दी पेपर आप लोगों को एक ही प्रकार का मीडियम जो है इस्तेमाल करना है, चाहे वो हिंदी मीडियम हो चाहे वो इंग्लिश मीडियम हो। सो ये कुछ इंस्ट्रक्शंस हैं जो कि आप लोगों को फॉलो करने हैं। एंड आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि जब आप लोगों के पास कल क्वेश्चन पेपर आए तो कृपया कर कर इंस्ट्रक्शंस को बेहतर तरीके से पढ़ें, बेहतर तरीके से समझें एंड उसी के अकॉर्डिंग जो है अपना पेपर जो है आप लिखें। देन आइए देखते हैं पार्ट ए क्या है। सो पार्ट ए है जो कि मैंडेटरी है, कंपलसरी है आप लोगों को करना। Attempt any two questions out of the remaining three questions. यहाँ पर आप लोगों को जो दो क्वेश्चंस हैं वो आप लोगों को अटैम्प्ट करने हैं, जो कि यहाँ पर बचे हुए तीन क्वेश्चंस हैं उनमें से। सो देखिए जो प्रश्न संख्या एक है वो अनिवार्य है एंड शेष तीन प्रश्नों में से किन्हीं दो के उत्तर आप लोगों को देने हैं। फर्स्ट है define the following in not more than twenty five words. ये चीज़ें हैं जो कि आप लोगों को डिफाइन करनी है। कोई आपको फाइव इसके अंदर अटेम्प्ट करनी है एंड उनके जो आंसर हैं वो ट्वेंटी फाइव वर्ड्स लिमिट के अंदर आपको लिखने हैं। पहला है हाइड्रोस्फीयर, दूसरा है होमोस्टेटिस, तीसरा है ग्रासलैंड, चौथा है लैंड डिग्रेडेशन, पांचवा है फोसिल फ्यूल्स एंड लास्ट है पॉल्यूटेंट। इनमें से जो भी आप लोगों को पांच बेहतर तरीके से आते हैं वो आपको 25 वर्ड्स लिमिट्स के दौरान जो है लिखने हैं। एंड जो फर्स्ट क्वेश्चन है वो आप लोगों को कम कंपलसरी है, अम, अ, कह सकते हैं अटेम्प्ट करना, ठीक है। एंड इसके बाद है क्वेश्चन नंबर वन का part B, state whether true और फॉल्स, जिसमें ट्रू फॉल्स आप लोगों को मेंशन करने हैं। सेंटेंस को, स्टेटमेंट को बेहतर तरीके से समझते हुए आपको ट्रू फॉल्स जो है वहाँ पर फिल करने हैं। जैसे United Nations has formulated fifteen sustainable development goals, plastic straw in an example of single use plastic and so many, जो ट्रू फॉल्स है आप यहाँ पर देख पा रहे हैं। तो ये जो आपका क्वेश्चन नंबर वन है, क्वेश्चन नंबर वन का जो पार्ट ए है वो भी फाइव मार्क्स का है एंड जो पार्ट बी है वो भी फाइव मार्क्स का है। यानी कि हर एक चीज़ जो है, हर एक चीज़ के अंदर क्वेश्चन जो है वो वन मार्क का रखा गया है, ठीक है डियर स्टूडेंट्स। एंड ये पार्ट वन जो है ये कंपलसरी है आप लोगों को अटेम्प्ट करना।
यहाँ पर हिंदी माध्यम में भी क्वेश्चंस को मेंशन किया गया है। Then इसके बाद बात करते हैं क्वेश्चन नंबर टू की, जिसके अंदर आप लोगों को, अ, शॉर्ट नोट्स लिखने हैं किन्हीं दो पर है। Primary succession on barren land, river water conflict, multidisciplinary nature of environmental studies. यहाँ पर आप लोगों को कोई दो जो है लिखने हैं एंड एक जो है वो फाइव मार्क्स का है, तो पाँच गुना दो कितने हो गए दस, यानी कि दस मार्क्स का आपका ये क्वेश्चन नंबर टू है। Then इसके बाद है question number three, explain the various auto anthropogenic causes of deforestation and briefly discuss the importance of mangrove forest. So ये पाँच पाँच मार्क्स के दो क्वेश्चंस हैं, यानी कि टोटल टेन मार्क्स के आप लोगों का ये क्वेश्चन नंबर थ्री है। Then इसके बाद है next question number four, discuss the various steps and measures that need to be taken from conserving water in agricultural areas and metropolitan cities. ये भी टोटल दस मार्क का क्वेश्चन है, जहाँ पर आपको ये बताना है कि जो कृषि क्षेत्र हैं और जो महानगर हैं उसमें जल संरक्षण के लिए उठाए जाने वाले कौन-कौन से विभिन्न स्टेप्स हैं, उनका जो उपाय हैं वो आप लोगों को यहाँ पर विस्तारपूर्वक चर्चा करनी है। Then next है पार्ट बी, जो कि आप लोगों को यहाँ पर दिया गया है एंड इसमें आप लोगों को कोई भी दो क्वेश्चंस के जवाब देने हैं आउट ऑफ थ्री, यानी कि तीन क्वेश्चंस हैं, कोई भी दो आप लोगों को अटेम्प्ट करने हैं। क्वेश्चन नंबर फाइव है, sustainable manufacturing can be defined as a creation of manufactured products through economically sound processes that minimise negative environmental impacts and so on. तो यहाँ पर जो है आपको सजेस्ट करने हैं एटलीस्ट दो sustainable measures for each parameter given in the table below. So ये देख सकते हैं, ये क्वेश्चन नंबर फाइव है, ये टेबल के आपको फॉलो, फॉलो करते हुए ये फिल करनी है। एंड नेक्स्ट है question number six. Question number six की बात करें तो as a member of college eco club you have been given the responsibility of starting a camp. आप कह सकते हैं आपको कैंपेन जो है यहाँ पर एक करना है। तो यहाँ पर जो है कुछ इसी के बेसिस पर क्वेश्चंस पूछे गए हैं, जहाँ पर एक थ्री, एक थ्री मार्क्स का है, दूसरा भी थ्री मार्क्स का है एंड जो लास्ट है वो फोर मार्क का है। तो इस प्रकार के क्वेश्चंस आप देख सकते हैं। क्वेश्चन नंबर सेवन है, based on the diagram given below answer the questions. यहाँ पर एक डायग्राम के बेसिस पर क्वेश्चन पूछा गया है, वो डायग्राम आपको बेहतर तरीके से सबसे पहले देखना है और उन क्वेश्चंस का जवाब देना है। सो इस प्रकार का डायग्राम है, आप देख पा रहे होंगे। यहाँ पर उनके कुछ हिंदी मीनिंग भी लिखे हुए हैं। तो identify the type of ecosystem stating appropriate reason, two marks का, उसके बाद थ्री मार्क्स का है, उसके बाद थ्री मार्क्स का है, अगेन टू मार्क्स का क्वेश्चन है। सो आप इनको ध्यानपूर्वक देखें, डायग्राम को ध्यानपूर्वक देखें, उसके अकॉर्डिंग ही आप लोगों को यहाँ पर इन क्वेश्चंस के आंसर जो हैं देने हैं।
अब है पार्ट सी जो कि एस्ट्रल स्टूडेंट्स के लिए है केवल। यहाँ पर आपको अटैम्प्ट करने हैं दो questions out of three questions. First है question number eight, what do you understand by the structure and function of ecosystem. जो इकोसिस्टम है उसके स्ट्रक्चर एंड फंक्शन से आप क्या समझते हैं, एक्सप्लेन करना है सुटेबल एग्जाम्पल्स के थ्रू। देन क्वेश्चन नंबर नाइन है discuss case studies of natural resources conservation as a source of conflict and cooperation. यहाँ पर आप लोगों को जो प्राकृतिक संसाधन संरक्षण है उसके मामले के जो अध्ययन को आपको संघर्ष और सहयोग के स्रोत के रूप में चर्चा करनी है। देन उसके बाद है question number ten, in what way the unscientific mining and dam construction has contributed to the economy but harm the environment, elaborate. यहाँ पर आप लोगों को ये इलेबोरेट तरीके से आंसर जो है लिखना है। सो डियर स्टूडेंट्स, इसी के साथ टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चंस जो हैं वो टेन रहे हैं एंड सेक्शन वाइज उन क्वेश्चंस को डिवाइड किया गया है एंड उनकी मार्किंग स्कीम भी उनके सामने ही लिखी गई है। सो डियर स्टूडेंट्स, ये रहा है आपका Past Year Question Paper आप लोगों के Environmental Science इन जो कि आपका AEC paper है। आई होप कि आप इस पेपर के माध्यम से ये जान पाएंगे कि इस बार क्या पैटर्न होने वाला है, किस प्रकार के क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं। So dear students, thank you for watching this video and best wishes for your examination.